हेलो फ्रेंड्स, कुछ दिन से बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं कि क्या हम अपने एक ही फ़ोन में दो यूट्यूब चैनल बना सकते हैं क्या, और कैसे बना सकते हैं। तो कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाली हूँ, पर इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जी हाँ, आप अपने एक ही फ़ोन में दो यूट्यूब चैनल बना सकते हैं। दो क्या, आप एक, दो, तीन, चार, पाँच यूट्यूब चैनल भी बना सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रही हूँ कि आप अपने एक ही मोबाइल फ़ोन में दो यूट्यूब चैनल कैसे बना सकते हैं। यूट्यूब चैनल आप पहला क्रिएट करिए या फिर दूसरा चैनल बनाइए, बनाने का तरीका बिल्कुल सेम है। बस दो चैनल होते हैं तो आपको दोनों चैनल को स्विच कैसे करना है, मैनेज कैसे करना है, किस तरीके से आप कर सकते हैं, देख सकते हैं, ये भी बताने वाली हूँ इसी वीडियो में। पर उससे पहले हेलो फ्रेंड्स, मैं सुप्रिया सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ A2Z content में। अगर ये वीडियो आपको पूरी देखने के बाद अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए अब हम फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दूसरा चैनल बनाने से पहले मैं आपको एक चीज़ ज़रूर सजेस्ट करूंगी कि आप अपने पुराने जीमेल आईडी से, जिससे आपका पहला चैनल है, उसी से दूसरा चैनल भी मत बनाइएगा, एक नया जीमेल आईडी बनाइए, तब आपको अपना दूसरा यूट्यूब चैनल बनाना है। अगर आपको जीमेल आईडी नहीं बनाना आता है तो यूट्यूब पे आपको बहुत से ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, आप देख करके सीख सकते हैं। पर आज की वीडियो में सिर्फ यूट्यूब चैनल कैसे बनाते हैं मैं ये बताने वाली हूँ। अब हम चलते हैं यूट्यूब में। यूट्यूब में आने के बाद सबसे पहले एक जीमेल आईडी अगर आपकी है तो नीचे यहाँ पे इस तरीके से प्रोफाइल पिक्चर दिखाई देगी, या फिर अगर दो है, तीन है, बहुत बारी ऐसा होता है कि हम जीमेल आईडी बनाते हैं बहुत सारे और फिर भूल जाते हैं, है ना। तो जितने भी जीमेल आईडी है यहाँ पे यूट्यूब में आपको सब कुछ दिखाई देगा। देखने के लिए क्या करना है, यहाँ पे यू दिख रहा है ना, यू के ऊपर कर लेना है क्लिक। ये हमारी प्रोफाइल पिक्चर थी। अब यहाँ पे देखिए स्विच अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। एक दो जीमेल आईडी आपने बनाया है तो दिखाई देगा। तो पहला चैनल आपने जिससे बनाया है उससे आपको अपना यूट्यूब चैनल नहीं बनाना है, नया जीमेल आईडी बनाना है, ये मैंने आपको बता दिया। आप जब बना लेंगे तो इस तरीके से जब स्विच चैनल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपका जीमेल आईडी दिखाई देगा। जीमेल आईडी दिखाई देगा तो आप चैनल कैसे बना सकते हैं उसमें मैं आपको वो बताती हूँ। अब ये देखिए, जो वस्त्र विचार नाम से एक जीमेल आईडी आपको दिख रही है, इसके ऊपर मैं कर लेती हूँ क्लिक, क्योंकि ये कोई मेरा चैनल नहीं है, बस इसी में मैं कुछ ना कुछ डेमो दिखाते रहती हूँ, सिखाते रहती हूँ, तो इसलिए जीमेल आईडी है। तो यहाँ पे देखिए अब YouTube में आने के बाद मिल जाएगा, ये प्रोफाइल पिक्चर दिखाई दे रही है, इसके ऊपर कर लेते हैं क्लिक। अब उसके बाद फिर ये बड़ी वाली जो प्रोफाइल पिक्चर दिखाई दे रही है इसके ऊपर कर लेते हैं क्लिक। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप एडिट पेंसिल जैसा दिख रहा है आपको, पेंसिल के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। पेंसिल के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। पेज आने के बाद यहाँ पे पहले नंबर पे है नेम, तो नेम के ऊपर हम पेंसिल से कर लेते हैं क्लिक। अब यहाँ पे जो भी आपने जीमेल आईडी बनाई होगी वो नाम होगा, तो आपको वो नाम सबसे पहले हटाना है और आपको लिख देना है अपने चैनल का नाम जो भी आपने सोचा है। और याद रखिएगा अपने चैनल का नाम आप पहले से ही सोच लेना और कुछ अलग यूनिक नाम सोचना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वैसे चैनल बहुत सारे हैं, एक दो चैनल रहेंगे तो चल जाएगा, लेकिन बहुत सारे सिमिलर चैनल नहीं होने चाहिए, नहीं तो फिर आपका चैनल जो है फटाक से सर्च लिस्ट में नहीं आएगा। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ पे तो नॉर्मल सुप्रिया सिंह जो मेरा नाम है फ़िलहाल वही लिख दे रही हूँ, पर आपको पहले से ही अपने चैनल का नाम सोच के रखना है और यहाँ पे लिख देना है। अब यहाँ पे नीचे है सेव बटन, सेव के ऊपर कर लेते हैं क्लिक। जैसे ही सेव के ऊपर किया, देखिए पहले वस्त्र विचार था, अब यहाँ पे आ गया है सुप्रिया सिंह। अब नीचे आ जाता है हैंडल। यूट्यूब आपको एक हैंडल आईडी देता है और YouTube ये चीज़ खुद कर देता है, पर अगर आप उस हैंडल आईडी को चेंज करना चाहते हैं, आपको वो नहीं अच्छा लग रहा है, तो आप ये पेंसिल के ऊपर क्लिक करके आप चेंज भी कर सकते हैं। पर ये मेरा ठीक ठाक है एट सुप्रिया सिंह ज़ीरो फोर, तो चलिए मैं रहने देती हूँ और सेव के ऊपर कर लेती हूँ क्लिक। और यूट्यूब जो आपको हैंडल प्रोवाइड करता है वो हैंडल आपके चैनल से मिलता जुलता ही रहता है, बहुत अलग नहीं रहता है। ठीक है, अब यहाँ पे यूआरएल, चैनल यूआरएल भी यूट्यूब आपको खुद दे देता है, जैसे ही आप अपने चैनल का नाम लिखते हैं आपको मिल जाता है। अब डिस्क्रिप्शन नीचे आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में अब आप यहाँ पे लिख सकते हैं अपने चैनल के बारे में, मतलब कुछ आपको पैराग्राफ थोड़ा सा लिख देना है जो भी आप लिखना चाहते हैं, जो भी आप अपने चैनल पे दिखाना चाहते हैं। ब्यूटी रिलेटेड है तो ब्यूटी रिलेटेड चीज़ें आपको लिख देनी है, मतलब आप थोड़ा सा सोच के रखिए कि आप क्या लिख सकते हैं, आपको वो चीज़ यहाँ पे इस तरीके से लिख देनी है। और उसके बाद फिर हो जाए पूरा तो यहाँ पे आपको सेव कर देना है। अब आप अपने YouTube channel का कुछ तो प्रोफाइल पिक्चर लगाएंगे, है ना। लगाते कैसे हैं मैं वो बता देती हूँ। यहाँ पे छोटा सर्कल फोटो है, उसके ऊपर मैं कर लेती हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारी फोटोज मेरी दिखाई देने लग जाएगी जो भी मेरे गैलरी में है। तो यहाँ पे ये एक फोटो है जो कि मैं सेलेक्ट कर लेती हूँ और यही मैं अपने प्रोफाइल पिक्चर में लगा रही हूँ। लेकिन अगर आप कोई लोगो वगैरह बना करके रखना चाहते हैं, वो लगाना चाहते हैं, तो आपको पहले से बना करके रखना है, जैसे थंबनेल बनाते हैं वैसे ही। उसके बाद यहाँ पे देखिए सेट कर लिया मैंने, सेव एज प्रोफाइल पिक्चर नीचे लिखा गया है, इसके ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। थोड़ी ही देर में ये सेव हो जाएगा। तब तक चलिए हम अपना बैनर भी चेंज कर लेते हैं। तो बैनर आपको पहले से बना के रखना होगा, ठीक है।
बैनर आप पहले से बना के रखेंगे तो ही लगा पाएंगे, नहीं तो फिर कैसे लगाएंगे। तो बैनर किस तरीके से बनाया जाता है उस पर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो को आप देख करके सीख सकते हैं कि बैनर कैसे बनाया जाता है। तो बैनर लगाने के लिए आपको यहाँ पे जो कैमरा जैसे दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है, चूज़ फ्रॉम फ़ोटोज़ उसके ऊपर क्लिक करना है और फिर जो बैनर आपने बनाया है वो पूरा का पूरा ओपन हो जाएगा, आप सेलेक्ट करके लगा सकते हैं। पर यहाँ पे अभी फ़िलहाल तो मेरा ऑलरेडी बैनर लगा हुआ है और मैंने कुछ बनाया भी नहीं है क्योंकि मैं आपको सिर्फ आइडिया के लिए बता रही हूँ। तो ये हो गया, यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा चैनल जो है रेडी हो गया। ये हमने बना लिया है हमारा दूसरा चैनल। तो अब दूसरे चैनल से पहले चैनल में जाना हो या फिर पहले चैनल से दूसरे चैनल में आना हो, हमें इस तरीके से स्विच करते रहना है क्योंकि कभी हम इस पे वीडियो अपलोड कर रहे हैं, कभी हम उस पे वीडियो अपलोड कर रहे हैं। तो स्विच कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे सबसे नीचे देखिए प्रोफाइल पिक्चर दिखाई दे रही है, इसके ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा, आपको यहाँ पे लिखा हुआ भी दिखाई दे रहा है स्विच अकाउंट। स्विच अकाउंट के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक और जैसे ही आप स्विच अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये आपको दिखाई दे रहा है सारा का सारा आपका चैनल, जितना भी चैनल आपने बनाया होगा। तो अब मान लीजिए इजी किचन हैक्स मेरा पहला चैनल है, मैं उसमें जाना चाहती हूँ तो मैंने इजी किचन हैक्स के ऊपर क्लिक कर लिया। अब देखिए मैं इजी किचन हैक्स में आ चुकी हूँ। इस तरीके से आप स्विच कर सकते हैं और इस तरीके से आप अपने दो चैनल को या फिर तीन चैनल को मैनेज कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं। अब ये तो मैंने आपको बता दिया कि YouTube में आप कैसे स्विच कर सकते हैं अगर आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो, कि आप YT studio में कैसे स्विच कर सकते हैं। तो यहाँ से हम सबसे पहले कर लेते हैं बैक। YT studio को मैं ओपन कर लेती हूँ। अब देखिए YT studio में मैं A2Z content channel पे हूँ, जो चैनल आप अभी देख रहे हैं। तो यहाँ पे छोटा प्रोफाइल पिक्चर देख सकते हैं टॉप में, इसके ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी सेम उसी तरीके से आपको दिखाई दे रहा है स्विच अकाउंट। स्विच अकाउंट के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। तो अब यहाँ पे आपको देखिए सारा का सारा जो चैनल आपका है, जितना भी चैनल है, आप दो बना रहे हैं या तीन बना रहे हैं तो आप यहाँ से स्विच कर सकते हैं। तो जो चैनल हमने अभी बनाया है, चलिए मैं उसके ऊपर जाती हूँ जो कि हमने सुप्रिया सिंह नाम से अभी बनाया था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका चैनल दिखाई दे रहा है, ये जस्ट हमने अभी बनाया है। अब जब आप इसमें वीडियो अपलोड करें, यहाँ पे व्यूज़ कितने हैं, वॉच टाइम कितने हैं, जो भी सारा डेटा होता है आपका वो सारा का सारा आपको यहाँ से दिखाई देगा, सब्सक्राइबर कितने हुए हैं, सब कुछ।
तो इस तरीके से आप अपने एक ही मोबाइल फ़ोन में दो यूट्यूब चैनल बना सकते हैं, तीन यूट्यूब चैनल बना सकते हैं और एक ही फ़ोन से आप अपने दोनों, तीनों, चारों यूट्यूब चैनल को मैनेज भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब कुछ एडवांस सेटिंग होती है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है चैनल को ग्रो होने में, तो वो एडवांस सेटिंग किस तरीके से करते हैं उस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। और ये सारी की सारी सेटिंग जो है आपको ऑन करनी है अपने चैनल में। आप अगर दूसरा चैनल बना रहे हैं तो भी, अगर आप पहला चैनल बना रहे हैं तो भी सारी सेटिंग ऑन करेंगे तो ही जो एडवांस फीचर्स मिलते हैं वो मिलेगा। आप थंबनेल लगा पाएंगे, आप लॉन्ग वीडियो मतलब आठ मिनट से ज़्यादा की वीडियो अपलोड कर पाएंगे। तो बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं जब आप एडवांस सेटिंग करेंगे तो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।